इस वेल्कम टुमाइब न्यू लक्षर आफ इंडस्टियल फ्लूट पावर लास्ट लक्षर में हम लोग वेन कंप्रेसर को कम्प्रेसर को पढ़ना है इस क्रूप्रेसर देख लेते हैं क्या होता है अल्यडी हम लोग स्क्रूप पढ़ चुके हैं सेम फंक्शन पर यह भी से इसको एर को हुआर को प्रेस की जाता है है हमने ऎ vain divvy दिखा सश्क्रूप वहां पर देखा था दोे स्क्रू लगा हुआ था कि यहां पर भी क्या रहता है दो स्कूरू लगा हुआ है फस्ट जो है वो ड्राइविंग साफ्ट से कनेक्टेड है और सेकंड जो है ड्रीविंग साफ्ट से कनेक्टेड है फस्ट का कनेक्शन हमने मोटर से कर दिया है जिसका वजह से वो रोटेट होगा और स्पीड के लिए स्पीट को ट्रान्स्फर करने के अचार लिए और कंट्रोल करने के लिए हम लूग टाइमिंग गार्टे करते हैं जो वह एकन कद रहे ता है और यह कंपलिटली बाः से स्विल पंग करते हैं ऑ Бы स्वी पिरहर कंटिवन रोटेशन के वजह से आगे की तरफ बढता जाता है लो होता है कैसर और एरिया इसका कंब्रेसर में क्या रिद्श करते हैं हम प्र टो आ जाता है लेकिन एडिया कम होने के वजह से सिर्षन कवहने को अहीं होता हुअ चला जाता है इस क्रूपर से उसे इस पर ऊपर आगे हमलोंब देखने वाले एक इस कुल कर वजह से हैं पर मोतर को रॉतेशन के वजह से स्कुल होता है वो ड्राइविंग शार्फ करता है ड्राहिवन धाक्षाम करता है और चैकंड होता है तो नहीं देखा था आगे देखेंगे अभी डायं का लिए निए पर सम्हें आधे को रिभया के सब्सक्रेंट-वार्प मैं लुक्त प्तुम्हें है पिर वहात से निकनलने के बाद घी अगर गुत कर देंगा वह पर कि अभाय होग लूग तो और यहां पर फिर अगर कंस्रुक्ट्शन के बात करें तो स्क्रू होते हैं बहुर में केसिंग होते हैं जो इसको सिल पैक किये बैरता है एलेट और इंलट वाल भुता है या सक्षन वाल होता है या इनलेट वाल होता है या एक डिलिवरी वाल होता है फिर टाइमिंग एर के हल्प से हम लोग दोनों का स्पीड को कंट्रोल करते हैं तो देख लेते हैं क्या के पॉइंट यह बोल रहा है इस अच्वक्राइब होता है इसी के बीच में जो आए यह रहता है इसे अचे पॉइंट देख लेते हैं कि वागे आगे बढ़ता हूँए आगे बढ़ता हुआ चला जाता है सिल में और फिर वर्ट में करत dub oh required बाहर लिखने करें सट एक सब्सक्राइब को अगर में घुस्कुर मुक्त का नहीं मिटर के ता जिससे क्या हो ख़ाए लिड़ बार स्पेस भी छोटा होता जाएगा और वो एर कंपरेज्ट होता जाएगा तो सिंगल इसके उसे भी हम लोग काम कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर हम लोग डबल कर देख रहे हैं उसके बाद देखते हैं जा लेगे भेज़ा वन शाफ्ट इस ड्राइवींग शाफ्ट आण आनड़ाइशल लिऑ बता दिया है कि एक टारायो मैं चीज़र्स कर दिभेन शाफ्ट होता है औरी रोटेट होता रहता है द्राविंग शाफ्ट का शिप्राइब्र्स करता है एक गिएर तो निए यह रहा है दूसरा को लौकवाइस रहा है तो यहाँ पर उसी के वजह से क्या होता है यह यह होता है वहाँ पर यह पर इप वाहां पर जो प्रक्राब करोड़ कर बोड़ थे रुटेशन सीए तो आप उसी पर धीरे दीरे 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 आपका हैंड आगे बढ़ता हुआ चला जाएगा वहाँ पर गोल गोल आप रोटेट करते जाओगे आगे बढ़ते जाओगे वैसा यहां पर भी होता है वह तो इसी पर गोल आपके तरफ दीरे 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 रोटेशन के वजह से वह आगे बढ़ता जाता है और आगे का एरिया हमनों करते जाते हैं जिस्टे वह पर आपके हैं यहां पर देख लो यह हमारा इस प्रूव यहीं दोई लगा हुआ है यहां पर वाटर जैकेट है क जखねट सप्लाइक करते हैं कि एस तरह करते हैं कि इसलिए यहां पर वाटर जैकेट का म्यशन कहता है यहां पर बेरिंग जो होता है वो के सिंग और शाफ्ट के बीच में अपस तरह में रिल्चिव मोशन प्रवाइड करने की उस करते हैं यह घ्लीट अब चैनल यहांग né-द्वारास हुआ कि इससे क्या होता है कि यह हमारे मोंटर से कनेक्टड है ठो इसका प्रोटेशन के कम करते हैं यह में इनके हुआ हुआ है यहां पर यह जब अंचेर अद्वापर क्रूब हो, होगा वो इसके अब रोटेशन के वजह से जो भी यहां पर आया होगा जो भी गैस यहां पर आया होगा वो क्या होगा इसमें इसके बीच में जो गुरूव यहां पर यहां पर यहां पर गुरूव है उसमें ट्रैप्ट हो जाएगा ट्रैप्ट होने से रोटेशन के वजह से वो कंड्यासिसमें आगे बढ़ता ऑगा यह जब ऐसे घूमेगा तो यह ऐसाइड यह वरता वाचला जाएगा और उठीट होता हुआ जाएगा फिर पीछे से टर नो कर फिर यहाँ पर आ कर देखा थे संक्षन था वहां पर हम लोग एक रिडियूश नहीं करते हैं यहां पर क्देश्य स्टोंहें तुछ का शर्लीबिंस प्र्रिंसिपल शोता है सिमिलर को जैसा ही है जब से इसका कैसा वर कीन आपको आपको क्लियर वहां पर समस्म झाह they kept कि तो अब कि यहाँ पर देखे शब आप यहाँ पर अपने यहां Pan दें डिया यह मोटर से छन्नक्रीट है है लो इस को रूट से प्रूट आ यहां पर गया है क्या हो एक एसे अगे ऐसे बढ़ रहा है और दो G तो पर सेंब करते हैं यहां पर यहां पर बस घैस करते हैं और लास्ट में यहां पर रिडियूस करते हुए चला जाते हैं जिससे कहा होता है जो गूरूफ का स्पेस होता है केसिंग और शाफ्ट के बीच में जो थोड़ा सा स्पेस होता है जिसको नों गुरूव बोलना है जो कटा हुआ पुर्शन है स्क्रूव में जो स्पेस होता है जिसके वज़ा से कोई भी गया स्याफ अगर यह में यूज करेंगा वहां पर तो वह चला जाएगा और यहां से ह लगे हुए वाटर जयकेट काम अलड़ी बता दिया आपको कि यहां पर पूलिंड का काम करता है कि जैसे तेंपरेचर उसका हाई होने के वज़ा से उसको हम लोग को थोड़ा सा टेंग में स्टोर कर पाएं तो यह से एर कुलर तो हम यूज़ करते ही है लेकिन साथ में ज् हमाने काम कर जाता है तो यह हमारा स्कूरू कंप्रेशर जिसने हमारा रूटरी कंप्रेशर कंप्रीट हो गया है रूटरी कंप्रेशर कंप्रीट हो गया हम लोगों को बाल पर ना है तो नेक्स लेक्टर में हम लोग वाल भी देख चुके हैं वहां पर सेम वाल में यहां प तो यह नहीं हमारा सारा टॉपिक कम्प्रीट हो जाएगा तरफ करते हैं अब वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच वीडियो को देखने के बाद लाइक और शेयर जहूर कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब भी कीजेगा थैंक यू सो मच